पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना कि वो चाहे रोड शो कर ले या फिर एर शो कोई फरक नहीं परने वाला है हम लोग जोब शो करते हैं अब तेश्वी यादव के इस जोब शो वाले बयान पर सियासत तेज हो गई है और हम जुप प्रीमे और बिहार के पुर्ब मुख्यमंद्री जीतन राम मानजी ने भी तेश्वी यादव पर निशाना साथ तेवे कहा है कि ये जन्ता को बिवगूफ बनाने का काम करते हैं बिहार के पुर्व डिप्टी सीयम और आरजेडी नेता तेश्वी यादव के जॉबशों वाले बयान को लेकर अब सियासत शुरू हो गई है। पुर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांजी ने पेश्वी यादव पर पनटवार करते हुए कहा कि जब सरकार में थे तो उनके पास पाँच पाँच विभाग थे कितनों को नौकरी दी। मांजी ने आगे कहा कि बिहार की जनता बुद्धु नहीं है। जनता सब जानती है य जीतन राम मांजी ने कहा कि तेश्वी यादव के पिता भी 15 साल सरकार में थे। उस वक्त उन्होंने कितनों को नौकरी दी। बिहार के युवाओं को सरकारी नौकरी मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने दिया है। तेश्वी यादव भले ही चुनावी सभा में कुछ भी बोलते हैं लेकिन बिहार की जनता मानती है कि ये लगातार जूट बोल रहे हैं। वो मुख्यमंत्री थे और अगर कोई बहाली होता है तो मुख्यमंत्री उस पर आदेश करते हैं। तेश्वी यादव बताए जिस विभाग में थे कितना नौकरी दिये थे। गौर तलब ह है कि तेश्वी यादव अपनी चुनावी जनसभाओं के दौरान दावा कर रहे हैं कि उन्होंने 17 मैनों में सरकार में 5 लाक नौकरी दी, 4 लाक पचास अजार सिक्षकों को राज्यकर्मी का दरजा दिया, 3 लाक नियुक्ति को मन्जूरी दी, वई पीम नरेंद्र मोधी 12 म 30 हो गई है, जिसको लेकर जीतन राम मांजी ने पलटवार करते हुए कह दिया कि जो जनता है वो बुद्धू नहीं है, तेश्वी यादव जनता को बुद्धू बनाने का काम कर रहे हैं, भिहार की जनता को किसने नौकरी दी, ये जनता बखू भी जानती है, तो तेश्व वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद